अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी और सिंपल सी sweet डिश जो कि है nariyal ki mithai. बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ और कम टाइम में बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। तो स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक पैन और अब इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी एक चम्मच भर के देसी घी। आप बनास्पति घी भी ले सकते हैं। और अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ एक कप भर के नारियल का पाउडर। जैसे पिसा हुआ नारियल मैंने लिया है और इसको बिल्कुल दो कप मेजरिंग करके मैंने इसको ऐड कर दिया है। आप इसको चार कप के साथ भी बना सकते हैं, आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना हो तो फिर आप जो चीज़ों की मेजरमेंट है उसके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाँ, मैं इसको बिल्कुल लो आंच पे भून रही हूँ और फ्लेम मैंने बिल्कुल लो रखी हुई है और हल्के हाथ से मैं इसको जल्दी जल्दी से चला रही हूँ ताकि ये अच्छा सा भुन जाए और इसकी खुशबू अच्छी सी आ जाए। नारियल का जो पाउडर है आपको ये बहुत ज़्यादा ऐसा लेना है कि इसमें से कोई स्मेल ना आ रही हो, वरना आपकी मिठाई का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। तो नारियल की कोई स्मेल नहीं होनी चाहिए। जैसे अजीब सी जब पुराना हो जाता है तो उसमें अजीब सी स्मेल आने लगती है, तो वो नहीं आनी चाहिए। तो अब मैं इसको अच्छा सा भून रही हूँ। जब इसका कलर चेंज होने लगेगा तो फिर मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी एक कप चीनी। जैसे मैंने नारियल लिया है दो कप, तो मैं इसमें एक कप चीनी डालूँगी। अगर आप चार कप नारियल ले रहे हैं तो फिर आप दो कप चीनी डालेंगे। तो इस तरह से इसकी मेजरमेंट होगी और इस तरह से इसका मीठा बिल्कुल जो है वो परफेक्ट रहेगा। अब चीनी जब मेरी हल्की सी घुलना शुरू हो जाएगी तो फिर मैं इसके अंदर ऐड कर देती हूँ एक कप के बराबर ही इसके अंदर जाएगा घी और इसके अंदर जाएगा दूध। दूध मैंने बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे लिया है, ना ये ठंडा है ना ये गर्म है। और अब मैंने इसके अंदर दूध ऐड कर दिया है तो चीनी भी अच्छी से डिज़ोल्व होनी शुरू हो जाएगी और नारियल का जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो गया है। अब चीनी ने भी अपना पानी छोड़ दिया है तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो लिक्विड ही हो गया है। अब हमने इसको ड्राई करना है, लेकिन अब हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं आधा कप के बराबर दूध की मलाई। मैंने दूध की मलाई को अच्छा सा फेंट लिया है ताकि इसके लम्स ख़त्म हो जाएं। और अब मैं इसको भी अच्छा सा भून रही हूँ ताकि इसकी जो मॉइस्चर और ज़्यादा आ गया है वो भी ख़त्म हो जाए और ज़्यादा जो हमारा coconut है वो जो सारा मॉइस्चर है वो एब्जॉर्ब कर लेगा और ये काफ़ी ड्राई हो जाएगा। तो चार से पाँच मिनट लगेंगे इसको इस तरह से आप चलाते रहें और अगर आप छोड़ देंगे तो नीचे से लगना शुरू हो जाएगा और उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये हल्का हल्का सा ड्राई होना शुरू हो गया है दस मिनट के बाद। अब मैं शामिल कर देती हूँ उसके अंदर छोटी इलायची। इसका मैंने पाउडर ऐड किया है। वैसे नारियल का जो टेस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा मज़ेदार होता है तो उसमें ज़रूरत नहीं होती इलायची पाउडर की, लेकिन अच्छा लगता है अगर आप मिठाई बना रहे हैं तो उसमें इलायची का एक टेस्ट आता है वो अच्छा लगता है। अब इस तरह से इसकी जो टेक्सचर है इस तरह से हो गया है कि ये भी सेट होने लगा है और उससे जो मॉइस्चर था वो काफ़ी हद तक जो है वो कम हो गया है। बस नीचे से मुझे हल्का सा घी नज़र आ रहा है, बिल्कुल मामूली सा घी नज़र आ रहा है। तो ये टेक्सचर हमें चाहिए, ये बिल्कुल परफेक्ट है और इस तरह से ये सेट होने लगा है। तो इसका मतलब है कि जब हम इसके लड्डू बनाएंगे तो वो टूटेंगे नहीं और आराम से सेट हो जाएंगे। तो अब जो है मैं ऐड करूँगी इसके अंदर फूड कलर। तो ज़रूरी नहीं है कि आप फूड कलर ऐड करें, बस ये खूबसूरती के लिए है और जब आप प्रेजेंटेशन करते हैं तो वो अच्छा लगता है। तो मैं इसके तीन पोर्शन बना लेती हूँ इस हलवे के और इन एक एक पोर्शन के अंदर मैं कलर ऐड कर दूँगी। तो मैंने इसको डिवाइड कर दिया है तीन पोर्शंस के अंदर। एक पोर्शन मैंने इसमें ही छोड़ दिया है क्योंकि मैं इसमें ऐड करूँगी पाउडर कलर। तो फूड कलर मैंने यहाँ पे पिंक ऐड कर दिया है और जब हम इसको गरम गरम में ही ऐड करेंगे तो ये अच्छा सा सेट हो जाएगा। अगर हम ठंडे में डाल देंगे तो फिर इसको मिक्स करने में परेशानी होगी। अब मैंने दूसरा पोर्शन लिया है और इसके अंदर भी कलर ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने येलो कलर ऐड किया है, आप जर्दे का रंग भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको भी मैं अच्छा सा मिक्स कर लूँगी। तो ये भी अच्छा सा मिक्स हो गया और कलर बहुत प्यारा सा आ गया है। अब इसी तरह से मैंने एक पोर्शन को वाइट ही छोड़ दिया है। तो अब मैं इसके बना लेती हूँ लड्डू। टेम्परेचर जो है वो लड्डुओं का बिल्कुल नॉर्मल है, ना ही ज़्यादा ठंडे हैं ना ज़्यादा गर्म है। तो इस तरह से हम सारे लड्डू अपने बना लेंगे और ये बहुत अच्छे से बन जाते हैं और जल्दी से सेट भी हो जाते हैं। तो अब मैं इसके अंदर ऐड कर देती हूँ ऊपर से नारियल जो है थोड़ा सा मैंने लिया है एक प्लेट में और उसको ऊपर से एक कोटिंग कर देती हूँ। तो ये अच्छे से लगता है, खूबसूरती के लिए कर देते हैं तो ये बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है। तो अब हमारे लड्डू बिल्कुल तैयार हैं और ये बहुत ज़्यादा सबकी फेवरेट रेसिपी होती है, सबको ही पसंद आते हैं और सबको ही nariyal ki mithai पसंद होती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी और वीडियो में वीडियो लाइक करते हैं तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा। Thank you for watching.